दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel The Honest में।
दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं India की top 10 most densely populated districts के बारे में। तो दोस्तों, 2011 सेंसस के मुताबिक जो नंबर 10 पर district है वो है North Delhi, जिसकी स्टेट दिल्ली है। इसका एरिया 61 स्क्वायर किलोमीटर है, इसकी डेंसिटी 14557 है और इसकी population 8,87,978 है। नंबर 9 पर जो district है वो है Hyderabad. इसकी स्टेट आंध्र प्रदेश है। इसका एरिया 217 स्क्वायर किलोमीटर है। इसकी डेंसिटी 18172 है और इसकी population 39,43,323 है। नंबर 8 पर जो district है वो है West Delhi. इसकी स्टेट दिल्ली है। इसका एरिया 130 स्क्वायर किलोमीटर है। इसकी डेंसिटी 19563 है और इसकी population 25,43,243 है। नंबर 7 पर जो district है वो है मुंबई। इसकी स्टेट महाराष्ट्र है। इसका एरिया 157 स्क्वायर किलोमीटर है। इसकी डेंसिटी 19652 है और इसकी population 30,58,411 है। नंबर 6 पर जो district है वो है Mumbai SubUrban. इसकी स्टेट अगेन महाराष्ट्र है। इसका एरिया 446 स्क्वायर किलोमीटर है। इसकी डेंसिटी 20980 है और इसकी population 93,56,962 है। नंबर 5 पर जो district है वो है Kolkata. इसकी स्टेट वेस्ट बंगाल है। इसका एरिया 185 स्क्वायर किलोमीटर है। इसकी डेंसिटी 24306 है और इसकी population 44,96,694 है। नंबर 4 पर जो district आती है वो है Chennai. इसकी स्टेट तमिलनाडु है। इसका एरिया 175 स्क्वायर किलोमीटर है। इसकी डेंसिटी 26553 है और इसकी population 46,46,732 है। नंबर 3 पर जो district है वो है East Delhi, जिसकी स्टेट अगेन दिल्ली है। इसका एरिया 63 स्क्वायर किलोमीटर है। इसकी डेंसिटी 27132 है और इसकी population 17,09,346 है। नंबर 2 पर जो district है वो है Central Delhi. इसकी स्टेट अगेन दिल्ली है। इसका एरिया 21 स्क्वायर किलोमीटर है। इसकी डेंसिटी 27730 है और इसकी population 5,82,320 है। और दोस्तों, नंबर 1 पर जो district है वो है North East Delhi, जिसकी स्टेट अगेन दिल्ली है। इसका एरिया 62 स्क्वायर किलोमीटर है। इसकी डेंसिटी 36155 है और इसकी population 22,41,624 है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। और भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.